दोस्तों, सब्सक्राइब करें Chamatkari Samadhan को, प्रेस करें इस बेल को ताकि आप देख सके वीडियो सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राशि। दोस्तों, नवरात्रि एक हिंदू पर्व है। नवरात्रि एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ है नौ रातें। इन नौ रातों और दस दिनों के दौरान शक्ति देवी के नौ रूपों की पूजा की जाती है। इन नौ रातों और दस दिनों के दौरान शक्ति रूपी देवी के नौ रूपों की पूजा की जाती है। नवरात्रि जहां एक और आध्यात्मिक शक्तियां प्राप्त करने का अवसर है, वहीं आम जीवन की समस्याओं को सदा सर्वदा के लिए खत्म करने का भी साधन है। आज मैं आपको बताऊंगी नवरात्रि में किए गए कुछ उपाय जो तुरंत ही असर दिखाते हैं। दोस्तों, नवरात्रि के नौ दिन प्रातः, मध्याह्न और संध्या के समय भगवती दुर्गा की पूजा करनी चाहिए। श्रद्धा अनुसार अष्टमी या नवमी के दिन हवन या कुमारी कन्या को भोजन कराना चाहिए। ऐसा करने से माँ भगवती प्रसन्न होती हैं। नारदपुराण के अनुसार हवन और कन्या पूजन के बिना नवरात्रि की पूजा अधूरी मानी जाती है। साथ ही नवरात्रि में माँ दुर्गा की पूजा के लिए लाल रंग के फूलों व रंग का अत्यधिक प्रयोग करना चाहिए। नवरात्रि में श्री दुर्गा सप्तशती का पाठ भी करने का प्रयास करें। जिन लोगों की विवाह में अड़चने आ रही हो या विवाह में देरी हो रही हो या किसी भी प्रकार की कोई रुकावट हो रही हो तो वे जातक नवरात्रि में प्रतिदिन माता की पूजा करें। यदि कोई श्रद्धालु नवरात्रि में प्रतिदिन पूजा ना कर सके तो अष्टमी के दिन विशेष पूजा कर सभी फल को प्राप्त कर सकता है। अगर श्रद्धालु पूरे नवरात्रि उपवास ना कर सके तो तीन दिन उपवास करने पर भी वह सभी फल प्राप्त कर सकता है जो नौ नवरात्रि में रखकर किया जा सकता है। कई लोग नवरात्रि के प्रथम दिन और अष्टमी के दिन व्रत रखते हैं, लेकिन जिन जातकों की विवाह में देरी हो रही हो वे जातक नवरात्रि के प्रथम दिन, अष्टमी और नवमी का व्रत करें। पूरे नवरात्रि 1200 ग्राम चने की दाल, सवा लीटर कच्चे दूध का दान करें। ऐसा करने से जिन जातकों के विवाह में देरी हो रही है उन जातकों का विवाह शीघ्र हो जाएगा। गाय को दो आटे के पेड़े पर थोड़ा सा हल्दी लगाकर पहले और आखिरी नवरात्रि खिलाएं तथा इसके साथ ही थोड़ा सा गुड़ व चने की पीली दाल का भोग भी गाय को लगाएं। ऐसा करने से जातकों के विवाह में आ रही देरी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी नवरात्रि में शीघ्र विवाह करने के कुछ सरल उपाय।